देखिए रात के बारा बज़ गए हैं लिकिन मैं अपना व्लोग कंटिन्यू कर रहा हूं क्योंकि आज साधी से एक दिन पहले काफी ज्यादा काम रहता है आपको पता ही होगा तो आज मैं बना रहा हूं देखिए एकदम रात में सुनसान चारो तरफ कोई नहीं है सिर्फ मै हूं और मेरा यह मुबाइल है तो वीडियो में यह पे बना रहा हूं सामने आप देख सकते हैं लाइटिंग अच्छे से जगमगा रही है और सारे सामान अपनी अपनी जगा पर रखे हुए अब यह कल अपनी अपनी जगा पर एक दम रखे हुए हैं तो ठंड तो काफी जादा एकदम पड़ रही है अगर आप मुस्किल से पांच मिनट बिना स्वेटर के रहेंगे तो आप एकदम जम सकते हैं तो सामने आप देख सकते हैं वहापे भी टेंट लग जाए वह अंधेरा में आपको अतना अच्छा दिख नहीं र थोड़ा खराबत है तो वह कवर करने के लिए यहां पर हम लोग यह अच्छी सी थीम क्रियेट के थी यह जो परदा आता है उससे तो यहां पर देखिए पूरी कली एकदम कवर हो जाएगी फिर यह रास्ता बनेगा नीचे पूरा एकदम अच्छे से मैड भी जाएगा तो सारा कुछ फिर उसके बाद सर्व किया जाएगा आड़ बेजे यहां पर देखिए सारे सामान रखे हुए है यहां पर आप देख सकते हैं सुबा कईए मैं आपको सीन देखा रहा हूं जब पूरा टेंट एकदम अच्छे से लग जाएगा फिर उसके बाद का व्यू मैं आ एक दम अच्छे से आपको पूरा दोस्रे व्लॉग में देखाऊंगा सारा कुछ यहां पर आप देख सकते हैं सुबा की तैयारी हो रही है नास्ते की यहां पर देख सकते हैं डेग चड़े हैं और यहां पर रोटी बन रही है और इसी तरह से सारा काम चल आया है और वहां तो मैं आपको दिखाऊंगा भी लेके जाके यह घर के अंदर भी मैं इस्टेज बनवा दिया था देखिए आप साब ने देख सकती हैं यहां पे हल्दी वाला भी चल रहा है फिर कल एकदम अच्छे से बन जाएगा दोसरे तरह से तो यह काफी अच्छा देखिए में लग र देखा रहा हूं यह देखिए ओपर की तरफ मैं गया था भी वहां का भी बनाया हूँ अभी आपको दिखाऊंगा सामने का यह इंट्रेंस है यह आप देख सकते कितना खुबसूरत लग रहा है और यहां पे देखिए काफी खुबसूरत यह लगता है चले फिर चलते है कर देखिए